हेलो फ्रेंद्स वेल्कम तो यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे हार्ट्स अंदा हैंड्स के बारे में जो की लिखा गया है ओ ओ हेंड्री ने इसे लिखा है तो यह जो सीन है वो एक ट्रेन में दिखाया जाता है वो बी एन एम एक्सप्रेस नाम है उस ट्रेन का और यह जो स्ट्रेन है अभी डेनवर में और यह इस्ट के तरफ जा रहा है डेनवर से इस्ट के तरफ तो फिर वान ओफ दे सीट्स में बैठी थी मिस फेर चाइल फेरी चाइल और उनकी जो आपोसिक में जो तो बुश सीट था वो एमटी था वो आप इसे लग कहें या लग क अगयें आ और वहां पर दो जन आके बैठे उसमें से एक जन मिट्रें इस अंता और और एक जन था उनका हुनकेMaster में हम अभी बात नहीं करेंगे तो फिर एक मिस्टर इस्टन था और और एक अग अले में था तो दोनों का हाथ हैंड कफ था हैंड कफ मतलब हतकड़ी लगाया हुआ था दोनों के हाथ तुमें एक साथ तो फिर मिन्स एक हैंड उसका और एक हैंड मिस्टर इस्टन का हैंड कफ था तो फिर जो मिस फेरी चाइड ने रेक्नाइस किया अरे ये तो Mr. Eastern है मैंने इन्हें कहीं देखा है मैंने इस आदमीं को देखा अरे हाँ ये Mr. Eastern है तो फिर Miss Ferry Child ने आके आके बोला क्या आपने मुझे रेक्नाइस किया तो Mr. Eastern ने कहा अरे हाँ you're Miss Ferry Child राइट, how nice to meet you फिर Mr. Eastern लेफ्ट हैंड से वेव करता है पर बोलता है कि sorry मैं ये राइट हैंड उठाने ही सकता क्योंकि you know मुझे इस जेलर को मुझे इस प्रिजनर को लेके जाना पड़ेगा लेवन वर्थ प्रिजन में मुझे लेके जाना पड़ेगा तो फिर Miss Ferry Child बोलती है oh you're a marshal आप एक कॉप है आप एक पुलिश है वाव तो फिर फिर वो अपने आप अपने में बढ़ाई करने लगता है Mr. Eastern कि हाँ आप तो जानते हैं कि marshal एक ambassador के post तक जाता है एक ambassador जैसा post में रहता है तो Miss Ferry Child बोलती है वाव एमबेस्टर तो फिर वो भी बहुत खुश होती है पर वो जो दूसरा आदमी बैठा था वो means एकदम rough था एकदम लग रहा था कि really he was a thiep और वो कोई दूसरा आदमी नहीं था he was really a thiep और कुछ तेर होने के बाद बादचीत होने के बाद जो दूसरा आदमी है उसने कहा कि मैंने बहुत टाइम से wine और smoke नहीं किया है चलो मुझे smoke room लेके चलो तो फिर मिस्टर एकिस्टॉन ने मिस फेरी चैल को कहा ओके गुडबाई हो सकता हम फिर मिले या फिर हो सकता हम नहीं मिले तो फिर मिस्टर फेरी चैल बोलती हाँ मुझे मिलने का ज़रूरी इंतचार रहेगा फिर वो लोग चल जाते smoke room की तरफ उसके बाद क्या होता है उन लोग दोनों का ये नहीं बताएगे पर जो मिस्टर फेरी चैल के भकल में जो passengers थे वो लोग बातचित करने लगे वो फिर वो लोग बातचित करने लगे और बोले की अरे तुम तुमने कुछ अजीब लगा तो फिर दूसरा passenger बोल रहे है अजीब क्या ये तो पूरी वो सबसे अजीब है कि ये कुछ अजीब नहीं है ये आदमी जूड बोल रहा था वो Mr.Easton was really a prisoner और जो दूसरा side जो बैठा वा था जो आदमी था वो actually marshal वो actually cop वो actually policeman था तो फिर पूछा उस passenger ने कि तुम्हें कैसे पता तो फिर तो फिर दूसरे passenger ने कहा कि तुम्हें कैसे पता तो फिर उसने कहा अरे कभी भी किसी marshal या cop को देखा है right hand में हतकड़ी पहने वो हर दम left hand में हतकड़ी पहनता है and you know this is the perfect let me say perfect title hearts and hands Mrs.Easton जो Miss Ferry Child ने कुछ और देखा उसके heart ने कुछ और कहा उन्होंने जो आँखों से देखा वो कुछ और था means hearts उनके heart में कुछ और था पर जो एक बार एक बार जो उन्होंने Mr.Easton का hand देख लिया फिर सब बाते पता चल गई means अगर Mr.Easton का जब पहली बार मुलाकात होई होगी तो उसका heart देखा होगा heart देखके सब clear हो गया कि he is a very good man पर इनका जो hand वैसे सच्चा ही पता चली कि नहीं वो पता नहीं पर इनका एक बार hand देख लिया तो इनके सच्चा ही पता चली है ये कैसे आदमी है that's why the title या फिर शिर्शक हम जो कह सकते है hearts and the hands is appropriate for you so for later videos please like, subscribe and share my YouTube channel any problem just comment and I'll be there so for till then thanks and have a great day